एक ऐसा अनोखा मंदिर जिसके आर्किटेक्चर में पांच राजवंशों की कलाकृतियों को देखा जा सकता है, जो अपने आप में ही एक कला का अद्भुत नमूना है। नोलंबावाड़ी स्टाइल का द्रविडियन आर्किटेक्चर में बना कर्नाटका का सबसे प्राचीन मंदिर है भोगा नंदीश्वरा मंदिर। तो आज हम आपको ले आए हैं बैंगलोर से साठ किलोमीटर की दूरी पे, नंदी हिल से सत्रह किलोमीटर की दूरी पे, नंदी विलेज में स्थित नौवीं सदी में बना कर्नाटका का सबसे प्राचीन शिव मंदिर जो है भोगा नंदीश्वरा मंदिर। ये मंदिर भगवान शिव जी को समर्पित है। इस मंदिर का कॉम्प्लेक्स बहुत ही बड़ा और खूबसूरत है। ये दर्शाता है कि पुराने ज़माने में यहाँ पे बहुत सारे लोग आते होंगे दर्शनों। मंदिर परिसर में भगवान शिव जी के तीन मंदिर बने हैं जो शिव जी के जीवन के अलग अलग फेजेस को दर्शाता है। मंदिरों के अलावा यहाँ पे एक कल्याण मंडप है और दो तीन वाटर पॉन्ड भी बने हुए हैं। कहा जाता है कि इस मंदिर का सर्वप्रथम निर्माण बना की रानी रत्नावली द्वारा हुआ था। नोलंबाज शिवा के फॉलोअर्स थे, इनके रूल में बहुत सारे शिवा के मंदिर बने हैं। बाद में इस मंदिर में Ganga dynasty, Chola dynasty, Hoysalas, Pallavas, Vijayanagara dynasty में कुछ मॉडिफिकेशन और मंदिर का विस्तार किया गया। ये है अरुणाचलेश्वरा मंदिर। ये मंदिर भगवान शिव जी के बचपन को दर्शाता है। गंगा डायनेस्टी के दरमियान दसवीं सदी में ये शिव मंदिर का निर्माण किया गया था। अरुणाचलेश्वरा और भोगानंदीश्वरा मंदिर के बीच में होयसला द्वारा निर्मित बारहवीं सेंचुरी में बना उमा महेश्वरा या यानी शिव पार्वती का मंदिर बना है, जो माता पार्वती और शिव जी के विवाह को दर्शाता है। मंदिर में माता पार्वती और भगवान शिव जी की बहुत ही सुंदर सी मूर्ति है। मैंने भगवान शिव और माता पार्वती की मूर्ति पहली बार देखी है। ये है ग्यारहवीं सदी में चोला डायनेस्टी के दरमियान बना हुआ भोगानंदीश्वरा मंदिर। भोगानंदीश्वरा के नंदी जी। नंदीश्वरा मंदिर भगवान शिव जी के यूथ फेज को यानी यौवन रूप को दर्शाता है। यहाँ के भगवान शिव की मूर्ति बहुत ही बड़ी और सुंदर है। इन तीनों मंदिरों के सामने एक बड़ा सा मंडप है जिसका निर्माण तेरहवीं शताब्दी में विजयनगराओं के राजाओं ने किया और उसकी कार्विंग देखते ही बनती है। बहुत सुंदर सी कार्विंग बनी है।
मंदिर की बाहरी दीवारें विजयनगराओं के राजाओं द्वारा निर्माण की गई है। और ये देखिए, एक छोटा सा झरोखा है जिसपे भगवान नटराज की सुंदर सी मूर्ति बनी है। ऐसे कई झरोखे हैं जिन पे बहुत ही सुंदर सी मूर्तियां बनी हुई। तो आइए हम मंदिर की परिक्रमा लगाते हैं। परिक्रमा लगाते लगाते आप और भी मंदिर है उनके देवी देवताओं के, उनके आप दर्शन ले सकते हो। पत्थरों में तराशी हुई नक्काशी अपने आप में ही एक अद्भुत कलाकारी है। पांच अलग अलग राजवंशों द्वारा बनाया गया, पांच अलग अलग सदी में बना हुआ ये मंदिर कहीं पर भी आपको प्रतीत नहीं होता कि एक डायनेस्टी ने अपनी छाप दूसरी डायनेस्टी के मंदिरों के ऊपर रखी है। सबने अपनी अपनी कलाकृतियों का नमूना अलग से रखा है। अगर जब तक आपको इस मंदिर की हिस्ट्री पता ना हो तब तक ये डिफ्रेंशिएट करना भी मुश्किल होगा आपके लिए कि कौन सी डायनेस्टी ने को मंदिर का कौन सा पार्ट बनाया है। इतना सीमलेसली इसका काम है और इतनी बारीकी है इस मंदिर की नक्काशियों में। बहुत ही ब्यूटीफुल मंदिर है, आप ज़रूर आइए, ज़रूर देखिए यहाँ की ये कलाकृतियाँ, यहाँ का ये मंदिर। तो ये थी भोगनंदेश्वरा की विज़िट हमारी, और मुझे जितनी जानकारी मिल पाई मैंने उतनी आपको बताने की कोशिश की है। अगर आप इस टेंपल के बारे में और कुछ जानते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके हमें बताइए, और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.